तो गाइस आज की इस वीडियो का टॉपिक है best powerful smartphone under 7000। और गाइस अभी के टाइम पे क्या है कि इस बजट के अंदर आपको 6 से 7 ऐसे स्मार्टफोन है जो कि देखने को मिल जाते हैं, लेकिन कंफ्यूजन ये रहता है कि भाई कौन सा स्मार्टफोन किस यूजर के लिए बेस्ट रहेगा और कौन सा स्मार्टफोन इन सभी में से बेस्ट है। तो मैंने काफी ज्यादा रिसर्च करने के बाद 3 से 4 स्मार्टफोन को इस वीडियो के अंदर ऐड करा है जो कि हर एक ऑडियंस के लिए परफेक्ट रहेगा। तो गाइस यहाँ पे नंबर 4 से स्टार्ट करेंगे, धीरे धीरे नंबर 1 तक जाने वाले हैं। एंड वीडियो के साथ ही साथ मैं आपको बताता चलूंगा कि किसी यूजर के लिए कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट रहेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पे आपका जो चौथे नंबर वाला स्मार्टफोन है जो है कि Infinix Smart 8 Plus 4G smartphone है। और गाइस आपको भी पता है इन्फिनिक्स अभी के टाइम पे हर एक बजट में एक ऐसा स्मार्टफोन लॉन्च करा है जो कि एक वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। तो गाइस इस स्मार्टफोन के अंदर जो आपको डिजाइन है ना वो एकदम काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। बैक में प्लास्टिक बॉडी है और काफी यूनिक डिजाइन के साथ आपको ये स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है जो कि इस बजट के अंदर और कोई स्मार्टफोन ऑफर नहीं कर रहा है। तो अब इस स्मार्टफोन के मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले इसकी डिजाइन तो आपको काफी बढ़िया देखने को मिल जाती है एंड इसी के साथ ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर रन करता है। 9 mm की थिकनेस है, 204 ग्राम का स्मार्टफोन है। यानी गाइस अगर आप इसको हाथ में पकड़ते हो तो ज्यादा भारी फील नहीं होगा, एक एवरेज सा स्मार्टफोन आप इसको बोल सकते हो। एंड अब इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं जिसके अंदर आपको काफी अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि 6.6 इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक पंचोल कटआउट के साथ मिलती है। एंड गाइस 90 हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले है, 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है और आउटडोर के लिए आपको मिल जाती है 500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स, डिटेल्स यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है। और इसके अंदर आपको एक आईफोन की तरह डायनेमिक आइलैंड देखने को मिल जाता है जिसे मिनी कैप्सूल कहते हैं, जिसमें आपको चार्जिंग नोटिफिकेशन के टाइम पे देखने को मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे कैमरे में भी कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करा है, यानी बैक में आपको डुअल कैमरे का सेटअप है जिसमें से मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और 8 मेगापिक्सल की सेल्फी। यानी गाइस इसके बैक कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 30 एफपीएस पे। कैमरा क्वालिटी यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है प्राइस के हिसाब से एंड कलर्स वगैरह भी अच्छे निकल के आ जाते हैं। एंड इसी के साथ आपको मिलता है भाई मीडियाटेक का हेलो जी थर्टी सिक्स वाला चिपसेट है, यानी गाइस 2 लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आ जाता है, यानी मल्टीटास्किंग नॉर्मल यूज के लिए स्मार्टफोन अच्छा रहेगा। एंड इसी के साथ आपको भाई ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाता है और इसके अंदर अच्छी बात यह है कि छह हजार एम एच की बैटरी है, 18 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। देखो चार्जिंग में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, बाकी का बैटरी बैकअप यहाँ पर आपको काफी अच्छा मिल जाता है और खास तौर पर इन्फिनिक्स के स्मार्टफोन का जो बैटरी बैकअप है वो काफी अच्छा रहता है। एंड इसी के साथ आपको साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है। तो ऐसा फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं, यानी four G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है सात हजार सात सौ निन्यानवे रुपए में। लेकिन गाइस यहाँ पर आपको आईसीआई या फिर एचडीएफसी का क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड है तो आपको पांच सौ रुपए का डिस्काउंट मिल जाता है इंस्टेंटली। तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हो अगर आपको एक अच्छी डिजाइन वाला स्मार्टफोन चाहिए कम बजट के अंदर, तो मेरे ख्याल से आप इसको कंसीडर कर सकते हो। तो गाइस वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते और बात करते हैं वीडियो के थर्ड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में जो है कि लावा युवा 3 स्मार्टफोन है।
और गाइस आपको भी पता है अभी के टाइम पर लावा भी काफी अच्छा वर्क कर रहा है, यानी कम बजट के अंदर आपको कर्व डिस्प्ले वाले स्मार्टफोन भी मिल जाते हैं। तो अब इस स्मार्टफोन के अंदर आपको जो यूजर एक्सपीरियंस है वो एकदम अच्छा मिल जाता है, क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस के साथ देखने को मिल जाता है। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं, यानी गाइस इसके बैक में आपको प्लास्टिक बॉडी मिल जाती है, तो डिजाइन वाइज ये स्मार्टफोन आपको आईफोन की तरह देखने को मिल जाता है। एंड इसी के साथ ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर रन करता है, यानी 8.24 mm की थिकनेस है, 192 ग्राम का स्मार्टफोन है। तो आप इसको एक स्लिम स्मार्टफोन बोल सकते हो। एंड इसके अलावा डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, यानी कि 6.5 इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक पंचोल कटआउट के साथ मिलती है और 90 हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले 2.5 कवर्ड ग्लास मिल जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स वो यहाँ पर काफी बढ़िया देखने को मिलती है। एंड इसी के साथ आपको मिल जाता है गाइस बैक में ट्रिपल कैमरे का सेटअप है। वैसे इस प्राइस के अकॉर्डिंग आपको एक ही कैमरा मिलता है, जिसमें से मेन कैमरा 13 मेगापिक्सल का है एंड 5 मेगापिक्सल की सेल्फी, यानी बैक कैमरे से 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे 30 एफपीएस पर। देखो फोटोग्राफी यहाँ पे आप ठीक ठाक कर सकते हो, यानी अगर आपको एक दो फोटो खींचना है या फिर डॉक्यूमेंट का फोटो खींचना है तो काफी अच्छी तरीके से खींच सकते हैं। और गाइस अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको मिलता है यूनिसॉक का टी सिक्स जीरो सिक्स वाला चिपसेट है, यानी सवा दो लाख के आसपास अंतुतु स्कोर मिल जाता है। और गाइस यहाँ पे आप 30 से 40 एफपीएस की गेमिंग कर सकते हो बीजीएमआई में। तो परफॉर्मेंस ज्यादा हैवी लेवल की नहीं कर पाओगे, लेकिन नॉर्मल गेमिंग कर सकते हो। एंड इसी के साथ पांच हजार एम एच की बैटरी है, 18 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। और अच्छा फीचर इसके अंदर यह है कि सामने वाले को बिना बताए आप इसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो, जो कि एक अच्छी बात है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं, यानी यानी कि four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है सात हजार रुपए के बजट के अंदर। यानी अगर आपको एक क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस वाला स्मार्टफोन चाहिए एंड उसी के साथ अच्छी परफॉर्मेंस हो तो मेरे ख्याल से आप इसको कंसीडर कर सकते हो। तो गाइस वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए बात करते हैं वीडियो के सेकंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो है कि Poco C sixty five four G smartphone है। और गाइस आपको ही पता है पोको ज्यादातर परफॉर्मेंस सेंटर के स्मार्टफोन पर फोकस करता है, यानी उसके अंदर आपको परफॉर्मेंस टॉप नॉच की मिल जाती है। हाँ यूआई में थोड़े से एड्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, ये थोड़ा सा आपको इग्नोर करना पड़ेगा। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं, यानी गाइस इसके बैक में आपको दो वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से एक प्लास्टिक फ्रेम के साथ देखने को मिलेगा और एक वीगन लेदर डिजाइन के साथ मिल जाता है। तो ओवरऑल डिजाइन यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है। एंड इसके अलावा ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर रन करता है, एट एम एम की थिकनेस है, 192 ग्राम का स्मार्टफोन है। तो ओवरऑल एक स्लिम स्मार्टफोन आप इसको बोल सकते हो। एंड अब इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, यानी कि 6.7 इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ मिलती है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिल जाती है और आउटडोर के लिए आपको 600 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स वगैरह तो काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं, लेकिन माइनस पॉइंट ये कि यहाँ पर आपको वाटर ड्रॉप नॉच मिलता है। एंड इसी के साथ आपको बैक में ट्रिपल कैमरे का सेटअप है, जिसमें से मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है एंड 8 मेगापिक्सल की सेल्फी है, यानी बैक कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। वैसे तो कैमरा क्वालिटी इस स्मार्टफोन को मुझे काफी बढ़िया लगी, यानी काफी अच्छे कलर्स देखने को मिल जाती है और बाकी में फोटो के अंदर आपको डिटेल्स देखने को मिल जाती है। एंड इसी के साथ आपको मिलता है मीडियाटेक का हेलो जी एटी फाइव वाला चिपसेट है, यानी गाइस ये वाला चिपसेट कम से कम बारह से तेरह हज़ार रुपए के फोन्स में भी देखा गया था पहले। तो परफॉर्मेंस इस प्राइस के अकॉर्डिंग स्टेबल है, यानी यहाँ पे आप फोर्टी एफपीएस की गेमिंग इसके अंदर आराम से कर सकते हो। एंड इसी के साथ ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाता है और इसी के साथ आपको पांच हज़ार एम एच की बैटरी, एटीन वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है और सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट फिंगरप्रिंट है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं, यानी गाइस यहाँ पे four G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस छह हजार सात सौ निन्यानवे रुपये and six G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस साढ़े सात हजार रुपये है and eight G B RAM two fifty six G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस आठ हजार दो सौ निन्यानवे रुपये है। तो आप किसी भी वेरिएंट को बाई कर सकते हो। तो गाइस अगर आपको इस बजट के अंदर एक ऑलराउंडर सा स्मार्टफोन चाहिए तो मेरे ख्याल से आप इसको कंसिडर कर सकते हो। तो गाइस वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते थोड़ा बात करते हैं नंबर वन वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो है कि Moto G fourteen four G smartphone है। देखो गाइस अभी के टाइम पे मोटोरोला काफी अच्छा वर्क कर रहा है, यानी हर एक बजट के अंदर आपको एक ऐसा स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है जो कि एक वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है, यानी उसके अंदर आपको टॉप नॉच के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। और इसके अंदर अच्छी बात यह है कि ये एक क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस के साथ देखने को मिल जाता है, जिसमें फोन में कोई भी एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलेगा, जिटरनेस कोई भी देखने को नहीं मिलेगी, एक अच्छा यूजर एक्सपीरियंस मिल जाता है। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले इसकी जो डिजाइन है वो मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगी, यानी बैक में आपको प्लास्टिक बॉडी है एंड वीगन लेदर डिजाइन के साथ भी देखने को मिल जाता है। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं, यानी ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड थर्टीन पर रन करता है, सेवन पॉइंट नाइन एम एम की थिकनेस है, वन सेवेंटी सेवन ग्राम का स्मार्टफोन है, यानी गाइस काफी ज्यादा लाइट वेट स्मार्टफोन आप इसको बोल सकते हो। एंड अब इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, जो कि इस स्मार्टफोन का प्लस पॉइंट लगा मेरे को, क्योंकि गाइस सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है एंड सिक्सटी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले पंच होल कटआउट के साथ मिलती है और आउटडोर के लिए आपको सिक्स हंड्रेड नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले की क्वालिटी, कलर्स, डिटेल्स काफी अच्छी देखने को मिलती है, क्योंकि ये एक फुल एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि कोई भी और स्मार्टफोन ऑफर नहीं करता है। एंड इसी के साथ बैक में आपको डुअल कैमरे का सेटअप है, जिसमें मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल की सेल्फी, यानी बैक कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे 30 एफपीएस पर। देखो कैमरा क्वालिटी वाकई में काफी अच्छी डिटेल देखने को मिल जाती है, काफी अच्छी फोटो निकल के आ जाती है। एंड यूनिसॉक का टी सिक्स वन सिक्स वाला चिपसेट है, यानी गाइस परफॉर्मेंस की बात करूं तो यहाँ पे आप 40 एफपीएस की गेमिंग आराम से कर सकते हो, यानी 35 एफपीएस तो आपको मिल ही जाएंगे और हीटिंग इशू आपको नॉर्मल देखने को मिलते हैं। एंड इसी के साथ ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाता है, डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट मिल जाता है, तो आपको ऑडियो की क्वालिटी काफी अच्छी मिल जाती है। एंड इसी के साथ पांच हजार एम एच की बैटरी और ट्वेंटी वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। एंड सिक्योरिटी के लिए आपको साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलता है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं, यानी guys four G RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है साढ़े आठ हजार रुपए के बजट के अंदर। यानी गाइस यहाँ पर आपको एक हजार रुपए का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाता है, यानी कोई भी अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आपको एक हजार रुपए का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा, तब साढ़े सात हजार रुपए के अंदर आप इसको कंसीडर कर सकते हो। यानी अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो आपके लिए एक और स्मार्टफोन है जो कि बोनस स्मार्टफोन है, जो है कि मोटो जी जीरो फोर। देखो इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको काफी अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, यानी अगर आपका बजट कम है तो आप इसकी तरफ देख सकते हो। तो ये थे आपके बेस्ट स्मार्टफोन जिनको आप कंसीडर कर सकते हो सात हजार रुपए के बजट के अंदर।
अगर आपका कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और आपसे मिलता है अगली वीडियो के अंदर।